जब रावण का घमंड नहीं बचा तो मोदी जी क्या चीज है?
जो आता कोई तो सही तो सुधार तो होता, यह सुधार ही नहीं किसी चीज का भी।
ना सांसद सांसद का तो कोई मतलब ही नहीं कभी, ना निगम पार्षद कभी इस बारे में सोचते, ना कोई विधायक। ये सिर्फ पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी पर झंडे के टाइम पे आएंगे, फोटो खिंचवाने के लिए आते हैं बस।
और पता ही भी नहीं हमें तो कौन है यहाँ का सांसद, कभी देखा ही नहीं।
कभी फेसबुक पे आके गाना गा रहे होते हैं, कभी रिंकिया के पापा कर रहे होते हैं, लेकिन लोकसभा में कहाँ है वो किसी को भी नहीं पता।
हमारे क्षेत्र का व्यक्ति यदि उनसे मिलना चाहे तो यहाँ मौजूद गरिमामय व्यक्तियों में से दो चार को छोड़कर कोई भी उनको पता तक नहीं बता सकता।
शंकराचार्यों ने इलेक्शन वो नहीं लड़ा है केस सुप्रीम कोर्ट में, रामादा भद्राचार्य जी ने लगा है और वो नहीं आ रहे ना, वो कांग्रेसी हैं, कांग्रेस के पक्ष में बोलते हैं हमेशा और हिंदू विरोधी बातें करते हैं।
पहला राज्य ऐसा था जो शिक्षा मंत्री शराब मंत्री बना, वो केवल केजरीवाल सरकार में ही हो सकता है और केजरीवाल सरकार ने सिद्ध करके दिखाया। और
मैं इसलिए दुखी हो रहा हूँ कि जब से ये आम पार्टी आई ना, ये झाड़ू वाली पार्टी, इसने पूरे देश में झाड़ू लगा दी।
पंथी सोच के हैं, अन्ना हजारे जी की छाती पे पैर रख के राजनीति में आए, कैसे कैसे वादे करके आए थे ये सबको पता है। वामपंथी सोच के हैं, मैं बता दूं आपको।
आ रहा है लोकतंत्र का सबसे बड़ा त्योहार, आप कितने हैं तैयार? नमस्कार, आपके साथ हूं मैं आरज़ू दुबे और आप देख रहे हैं श्रेष्ठ भारत। लोकतंत्र में सबको बोलने की आजादी है, इसीलिए आप यहाँ खुलकर बोल सकते हैं, खुलकर उठा सकते हैं अपनी आवाज, खुलकर बता सकते हैं कि इन पांच सालों में आपके इलाके में सांसद ने क्या काम किया है और क्या खामियां रह गई हैं। इसीलिए बोलिए और खुलकर बोलिए, तभी तो हम आपके लिए लेकर आए हैं बोल भारत बोल। इस वक्त हम लोग दिल्ली के ईस्ट ज्योति नगर में मौजूद हैं, जहां पर आप मेरे साथ देख सकते हैं कि बीजेपी के कार्यकर्ता, आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता मौजूद हैं, साथ ही दिल्ली की जनता भी इस वक्त मौजूद है। आप सभी का बोल भारत बोल में स्वागत करती हूं। चलिए बोल भारत बोल शुरू करते हैं। अपना पहला सवाल लेंगे। आ जाइए कैमरा पर्सन, इधर आ जाइए। इलाके में सांसद देखा है आपने कभी आता हूँ?
नहीं आता, कभी नहीं आता।
नहीं आता, कभी नहीं आता।
आता तो पार्क की हालत नहीं होती जो आप देख रहे हैं आज। आप देख लो पार्क की क्या हालत है हमारे की, बेंच भी देख लो गोडी ढारे जो टूटे पड़े। जो आता कोई तो सही तो सुधार तो होता, यह सुधार ही नहीं किसी चीज का भी। और पता ही भी नहीं हमें तो कौन है यहाँ का सांसद, कभी देखा ही नहीं है। वोटू के टाइम तो कहते हैं हाथ जोड़े हैं जी, हाँ, अब आता नहीं कोई भी,
कोई काम नहीं किया इलाके में,
कुछ नहीं कर रहे। पेड़ की दशा देख लो, गलियों की दशा देख लो, पार्क की देख लो, क्या हालत हो रही पार्क की। झाड़ू वाले तो आते नहीं, और तो क्या करेंगे यहाँ समस्या।
क्या कहेंगे?
बस सही कह रही है। सही बोल, खड़ी हो के बोल। <laughs> हाँ।
ठीक है, देखिए सांसद के बारे में तो इन्होंने बता ही दिया है, आप क्या ऐड ऑन करना चाहेंगे?
देखिए, सब लोग कहते हैं कि कोई भी प्रतिनिधि चुनाव के टाइम पे नजर आता है, लेकिन हमारे यहाँ के सांसद मनोज तिवारी जी तो चुनाव के टाइम पे भी कभी नजर नहीं आते।
कहाँ है फिर वो, कहाँ है?
कभी फेसबुक पे आके गाना गा रहे होते हैं, कभी रिंकिया के पापा कर रहे होते हैं, लेकिन लोकसभा में कहाँ है वो किसी को भी नहीं पता। आज तक वो दो बार के रैली, अब शायद वो फिर से रिपीट होने वाले। हमारी शुभकामनाएं साथ है, लेकिन सिर्फ टिकट लेके जीतना ही सांसद की जिम्मेदारी नहीं होती है। लोकसभा में दसों विधानसभा, तो दसों विधानसभा को इतना बुरा हाल है, लोकसभा की सांसद की जो जिम्मेदारी बनती है उसे बखूबी वो बहुत सात जन्म पीछे है।
कौन है बीजेपी का, जरा हाथ खड़ा करिए, बताइए।
हमारे लोकप्रिय सांसद जी क्षेत्र में रहते हैं, अब वो आप लोग मिल पाते नहीं मिल पाते अलग बात है।
अच्छा,
दूसरी बात कि चौदह हजार करोड़ की पिछले दस सालों में हमारे क्षेत्र में योजनाएं आई हैं। इसके अलावा पहले कांग्रेस के सांसद हुआ करते थे, उन्होंने केवल एक सौगात दी है जो है मंडोली जेल।
अच्छा,
इसके अलावा कोई उन्होंने लाभकारी योजना सड़कों की कुछ नहीं दिया। इसके बाद आ जाओ आम आदमी पार्टी। वैसे हमारे क्षेत्र
देखिए पहले अभी बात मनोज तिवारी की चल रही है और असलियत जो है वो किसी से छुप नहीं पा रही है। इस वक्त हम लोग पार्क में मौजूद है, राम पार्क में मौजूद है।
मैं बोल रहा हूँ,
आप पेड़ों की स्थिति, यहाँ पे फुटपाथ की स्थिति देख लो तो असलियत जो है वो छुप नहीं पा रही है।
अब मैं
तो उनका तथ्य भी एकदम सही है, उस पर आप आइए।
देखो मैं
पहले
मैं आता हूँ, मैं पहले तिवारी जी पे आता हूँ।
तिवारी जी की बात करिए।
तिवारी जी ने
रिंकिया के पापा ज्यादा जोर से चल रहा है क्या आजकल?
सर वो पॉपुलर है, सेलिब्रिटी है, ये तो चलेगा,
तो फिर तो मुझे लगता है कि पॉलिटिक्स से उन्हें संन्यास ले लेना चाहिए गौतम गंभीर की तरह।
क्यों ले लेना चाहिए, क्यों ले लेना चाहिए?
क्यों नहीं लेना चाहिए? अभी इस वक्त हम लोग जहाँ पे मौजूद हैं वहां पे तो देख सकते हैं आप।
अरे समाज सेवा, समाज सेवा और व्यापार अलग चीज़ है। उनका शौक भी, उनका पेशा है, फिल्मों में काम करना, क्रिकेट खेलना उनका। और एक बात बताऊं, किसी में कोई शौक है कोई बुरी बात नहीं है। दूसरी बात, सांसद जो निधि होती है वो अपने हिसाब की पूरी ला रहे हैं, कोई कमी नहीं है, पूरी पूरी योजनाएं आ रही हैं, परवान चढ़ रही हैं। आप यमुना एक्सप्रेस, ये जो हमारा देहरादून जा रहा है एक्सप्रेस वे, उसे देखिए। उसके अलावा सड़कों की हालत देखिए, बहुत बढ़िया है। अब जब कार्य चल रहे हैं तो थोड़ा बहुत गड़बड़ हो सकता है। आज भी उन्होंने करावल नगर में वीर सावरकर हॉस्पिटल में,
चलिए एक मिनट रुकिए, थोड़े बहुत कार्य इधर उधर हो सकते हैं, थोड़े बहुत, सही कह रहे हैं, थोड़े बहुत।
मैं नहीं मानती। मैं ये कार्य आज पहली बार सुन रही हूँ अंकल जी के मुंह से। ना मैंने आज तक कोई कार्य सुना, ना आज तक कोई कार्य देखा। अपने नॉर्थ ईस्ट लोकसभा में तो आज तक नहीं देखा, और कहीं पे वो करेंगे क्यों?
सहमत हैं?
सांसद जी तो हमने पिछले दस साल में दो योजना सांसद जी की हो चुकी, यहाँ पे तो हमने कुछ करा हुआ काम देखा।
ये दिल्ली की जनता है, रिकॉर्ड करिए। हाँ,
बीजेपी का निगम पार्षद है यहाँ पे, बीजेपी का विधायक है, बीजेपी के सांसद हैं। और जिस कॉलोनी में आप इस समय खड़ी हैं, ये कॉलोनी इस एरिया की सबसे पोस्ट कॉलोनियों में आती है। इससे ऊपर कोई कॉलोनी नहीं है यहाँ पे, सबसे पोस्ट कॉलोनी है। और इस कॉलोनी का इकलौता पार्क है जिसकी इतनी बुरी हालत आप देख रहे होंगे पार्क की। इस कॉलोनी के बाहर जो गलियों हैं, गलियों की हालत देख लो क्या हाल है। किसी खंभों पे कोई लाइट नहीं है, लाइट जो लगी है वो आधे आधे से ज़्यादा आधे ज़्यादा लाइट ख़राब है। ना सांसद सांसद का तो कोई मतलब ही नहीं कभी, ना निगम पार्षद कभी इस बारे में सोचते, ना कोई विधायक। ये सिर्फ पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी पर झंडे के टाइम पे आएंगे, फोटो खिंचवाने के लिए आते हैं बस, और कोई मतलब नहीं कभी ना कुछ आने का करने का कुछ भी।
टैग लेने आते हैं कि हाँ हम इस क्षेत्र के सांसद हैं।
ये पार्क है, इसके चारों कोनों में कोई से भी हिस्से में पहले बहुत अच्छी घास थी सारों में, अब किसी में कोई घास नहीं है यहाँ पे, सारी घास खत्म। जो बैठने के लिए बेंचेज हैं, बेंच की आप हालत दिखा दो कैमरे से, वो देख लो बेंच की क्या हालत है यहाँ पे, कोई मतलब नहीं किसी का। किसी का पूरे साल निगम पार्षद हो, विधायक हो या एम पी साहब हो, किसी का कोई मतलब नहीं कुछ आने का, कुछ करवाने का, कुछ भी।
कहाँ विलुप्त हैं फिर ये सांसद जी?
देखिए मैडम, ऐसा है, मैं आपको बता दूं, जिस क्षेत्र में आप आज खड़े हुए हैं ये बीजेपी बहुल क्षेत्र है। कई योजनाओं से जो हमारे निगम पार्षद हैं बीजेपी के बनते आए हैं और विधायक जी भी, ऐसे विधायक भगवान सभी को दे, जितेंद्र महाजन जी के रूप में। रही सांसद जी की बात, मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, ये जो मेरे मित्र मेरे भाई जो आपको बता रहे हैं पार्कों के बारे में, ये किसी सांसद के अंडर में पार्क नहीं आते, निगम पार्षद के अंडर में पार्क आते हैं।
तो वो ये भी मेंशन कर रहे हैं कि वो भी नहीं सुनते हैं, वो ये भी बता रहे हैं कि वो भी नहीं सुनते हैं। सांसद, विधायक और निगम पार्षद, वो तीनों की बता रहे हैं, किसी एक की नहीं बोल रहे हैं।
पार्षद भी लगातार दूसरी योजना में बीजेपी के हैं, लगातार दूसरी योजना बीजेपी के भी निगम पार्षद की है। हाँ चौथी, हाँ, और हालत देख लो जी पार्क की।
तो आप जवाब दीजिए।
नहीं देखिए मैम, ऐसा है, एक मिनट, देखिए एक सजग एक सजग शहरी होने के नाते अगर मैं किसी पार्टी को सपोर्ट करता हूं, लेकिन मेरे लिए सबसे पहले है कार्य। ये मैं मानता हूं जो कार्य होना चाहिए वो उस प्रगति के पथ पर भी अग्रसर नहीं है इतना। हालांकि रही विधायक की बात, निगम पार्षद की बात या सांसद की बात, काम होते रहे हैं और हो भी रहे हैं, लेकिन थोड़े कहीं ना कहीं कमी है, अगर उसे भी थोड़ा दुरुस्त कर लिया जाए तो बहुत ज़्यादा बेहतर रहेगा।
ठीक है, हाँ जी मैम, क्या बोल रही थी?
मैम, जैसे भाई ने और मेरी छोटी बहन ने कहा कि ये पार्क की हालत देखो, तो मैं आपसे एक बात बोलना चाहूँगी और उससे उससे मुझे ये है कि अधिकतर लोग सहमत हो गए। हमारे जो घर है दिल्ली में, वो एक तो फ्लैट रूप ले रहे हैं, गलियां क्या है कि छोटी छोटी गलियां हो गई, बच्चे नहीं खेल सकते। तो इस पार्क की जो आप हालत देख रहे हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि काम होता रहता है। एक बात बताइए, बच्चे फुटबॉल खेलते हैं, बैट बॉल खेलते हैं, साइकिल चलाते हैं, तो उसके बाद कहाँ घास रुक जाएगी? आप मुझे ये बताइए। काम होता है, अगर काम नहीं होता तो वे दो तीन या चार बार जीत कर नहीं आते। तो इसलिए इस पार्क में कोई दिक्कत नहीं है। सबसे बड़ी बात है कि हमारे बच्चे खेलते हैं, इसलिए ये जगह है, और कोई दिक्कत नहीं है।
निवासी हूँ, मेरा सामने ही घर है और मैं आपको बताता हूँ कि जो है ना, यहाँ पर हमें यही सोचना चाहिए कि बार बार जीत के क्यों आ रहे हैं। भाई ने एक सवाल उठाया। अच्छा,
मैम ने तो बताया रिंकिया के पापा करते हैं, इसीलिए इसीलिए जीत कर आ रहे हैं।
चंडीगढ़ में बार बार पंद्रह हज़ार, सिर्फ सिर्फ मैं एक छोटी सी बात बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर से यहाँ पर से आम आदमी पार्टी के जो निगम पार्षद भी आ रहे हैं वो पंद्रह हज़ार वोट से आ रहे हैं। तो इतने बड़े अंतर से हारने का मतलब है कि यहाँ पे सारे काम सुचारू रूप से भारतीय जनता पार्टी करती आ रही है और आगे भी करेगी। और जहाँ जिस क्षेत्र में अभी आप यही देखिए, एक पोल ये ये सामने एक बार कैमरामैन अगर तो दिखाएंगे, पोल लगा हुआ है, पोल नीचे गल गया था और दूसरा पोल उससे पहले लग चुका है, जिसका लोकार्पण अभी कुछ ही दिनों में होना है। इसकी पाइपलाइन जो लाइनिंग है वो भी खुद चुकी है और एक पोल ख़राब होने से पहले दूसरा पोल यहाँ पे लग चुका।
अलका जी यही बात बोल रही थी अभी कि इसी पोल के नीचे वो झंडा फहराने आ जाते हैं। कौन आप कौन बोलना चाहता? आप बोलना, बताइए।
आपके चैनल के माध्यम से एक बात कहना चाहूँगा कि सभी राजनीतिक दल अपने अपने प्रत्याशी को प्रत्याशी बनाकर लोकसभा क्षेत्र में भेजते हैं, पर कोई भी ये क्यों नहीं सोचता कि हमारा प्रत्याशी हमारे क्षेत्र का हो। जब हमारा सांसद हमारे क्षेत्र में रहता ही नहीं, उसका ऑफिस यहाँ है ही नहीं, तो वो कब जनता की सुनवाई करेगा? वो ग्राउंड लेवल पर इस क्षेत्र को जानता ही नहीं, उसे पता ही नहीं होगा कि यहाँ पर कौन कौन से क्षेत्र हैं, कौन कौन से मोहल्ले हैं, कौन सी गलियाँ हैं। यहाँ मौजूद कोई व्यक्ति बता दे यहाँ किस कार्यालय में बैठ करके सांसद महोदय ने कितनी पेंशनें बनाई हैं, कितनी वृद्धावस्था पेंशन बनाई है यहाँ बैठ करके। क्योंकि हमारे क्षेत्र का व्यक्ति यदि उनसे मिलना चाहे तो यहाँ मौजूद गरिमामय व्यक्तियों में से दो चार को छोड़कर कोई भी उनका पता तक नहीं बता सकता। क्या बताएगा कोई और?
पता तो मैम ने बताया ना फेसबुक लाइव।
मैं बता रहा हूँ
नहीं रुकिए रुकिए रुकिए, पता तो फेसबुक लाइव बता दिया, बताइए।
भैया ने बोला है वृद्धा पेंशन, भैया को शायद जानकारी नहीं है। दो हज़ार चौदह से जब केजरीवाल सरकार बनी है तब से दो हज़ार चौदह से वृद्धा पेंशन दिल्ली सरकार ने रोक रखी है। ठीक।
हूँ बहत्तर साल का हूँ, आज तक पेंशन नहीं मिली, आज तक पेंशन नहीं मिली, ना फार्म मिलिया, ना फार्म मिलिया। और नंबर दो मैडम इधर सामने आ, ये साडे रावा दे प्रधान जी बहुत अच्छे आदमी है। आज तक हमारी नालियां नहीं बनी, सड़क नहीं बने, जेह्ड़े गैस दे खड्डे खोदे हुए आ ऐसे ही पए हैं। चलो जाके दिखाऊं।
कौन है? कौन है?
वो समझ गए जो है।
कौन है?
वो हमारे बड़े भाई हैं।
बड़े शांत खड़े हुए हैं, क्या बात है, बड़े शांत खड़े हुए हैं। जवाब देना चाहते हैं या फिर लाइव आना है आपको भी फेसबुक पर?
जवाब देंगे, बहुत अच्छे देंगे।
बताइए।
जो भाई ये कह रहे कि भाई यहाँ नली नहीं बनी, कुछ नहीं बनी।
हाँ। हाँ।
जब अपनी आधी आधी गली आगे तक घेर रखी है उन्होंने, सफाई यहाँ नहीं होती, गली में व्हीकल खड़े कर देते हैं।
हाँ।
यदि पतली गली है तो उनकी जिम्मेदारी इन लोगों की भी है। जैसे पार्क की बात करी ना, यदि पार्क में क्रिकेट खेलता है ये खराब हो गया, यदि क्रिकेट हम अपने घर में खेलेंगे उस घर की हालत क्या होगी। जब से एम सी डी के अंडर में ये पार्क आए, उससे पूरे यहाँ पे घास होता था, घास की कटिंग होती थी, चारों तरफ को बहुत अच्छा होता था। लेकिन जब से आए ना, वही बात है, क्रिकेट कौन खेलते हैं? क्रिकेट भी आप साहब के बच्चे हमारे तो खेलते हैं। यदि हमें यहाँ पे ठीक रखना है, उन बच्चों को रोकेंगे, हमारी ड्यूटी बनती है। ये आते हैं यहाँ पे सिर्फ दो तीन आदमी हैं, यदि हम उनको रोकते हैं, कहेंगे आप इनको क्यों रोक रहे हैं यहाँ पे? ये पार्क जो है ये क्रिकेट के खेलने का नहीं है।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
बहुत बढ़िया। चलिए रुकिए, सवाल लेते हैं। बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस दिन याद है किसी को क्या था? क्या हुआ था?
अयोध्या में राम मंदिर का उद्घाटन हुआ था।
ठीक है, बच्चा बच्चा राम बोल रहा है, बच्चे बच्चे की जुबान पर जय श्री राम है। सवाल लेते हैं। बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को ऐसे राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा की गई जिसका निर्माण कार्य पूरा नहीं हुआ था। चारों शंकराचार्य उस प्राण प्रतिष्ठा में शामिल नहीं हुए थे। क्या बीजेपी ने लोकसभा चुनावों को देखते हुए प्राण प्रतिष्ठा का आयोजन करवाया था?
मैं बोलता हूँ, एक मिनट एक मिनट। जब किसी हम घर को बनाते हैं, जब हम किसी घर को,
आ रही हूँ आपके पास, खिलाफ नहीं है, सवाल ले रही हूँ, सवाल ले रही हूँ, जवाब आप देंगे। सवाल है मेरा, मेरा जवाब नहीं है।
सुनो सुनो एक बात सुनो, हम किसी घर को बना,
गाज अभी सबके ऊपर गिरनी बाकी है, रुक जाइए, अभी दस मिनट भी नहीं हुआ है शो के।
अभी सुनो, हम किसी घर को बनाते हैं और बनाते बनाते कोई शुभ मुहूर्त निकल आए तो हम उसका मुहूर्त कर देते हैं, और इतना अधूरा नहीं है मंदिर के हम दर्शन ना कर पाए। रही चार शंकराचार्य की बात, शंकराचार्यों ने इलेक्शन वो नहीं लड़ा है केस सुप्रीम कोर्ट में, रामादा भद्राचार्य जी ने लगा है, और वो नहीं आ रहे ना, वो कांग्रेस ही हैं, कांग्रेस के पक्ष में बोलते हैं हमेशा और हिंदू विरोधी बातें करते हैं। क्यों नहीं जा रहे संदेश खाली में, वो क्यों नहीं गए?
शंकराचार्य तो लेकिन सनातन धर्म की नींव मानी जाती है,
आपको जानकारी के लिए बता दूं कि आप जो चारों शंकराचार्य की बात कर रहे हैं, उन्होंने खंडन किया है, उन्होंने कोई विरोध नहीं करा तारीख का।
मना तो किया है ना, सनातन धर्म की नींव है ना सर, नींव है ना।
कौन सा स्टेटमेंट आप बताइए, कौन सा
आप आप उठा के देख लीजिए, ये इतनी डिबेट्स, नहीं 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 नहीं, आप इतनी डिबेट चलिए कि शंकराचार्य क्यों नहीं आए, शंकराचार्य क्यों नहीं आए, इतने इंटरव्यू चले हैं, आप जाके देखिए।
गलत तथ्य पेश कर रहे हैं आप? एक एक भी डिबेट में, एक भी डिबेट में, एक भी डिबेट में चारों शंकराचार्यों ने मना नहीं किया। आ, मैं मैं बता रहा हूँ ना, बाईस जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा हुई है भगवान राम मंदिर की, किसी भी शंकराचार्य ने उसका विरोध नहीं किया, ठीक है?
मना क्यों किया फिर हम नहीं आएंगे?
मना नहीं किया, आप गलत तथ्य पेश कर रहे हैं, मना नहीं किया, हाँ, मना नहीं किया।
ठीक है, ठीक है, अच्छा चलिए चलिए ठीक है, ठीक है।
शंकराचार्य ने राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के लिए मना नहीं,
आप कह रहे हैं कि बीजेपी का राजनीति से कोई नाता नहीं है राम मंदिर को लेकर।
बीजेपी राजनीति करने के लिए आई है।
राम मैं राम मंदिर की बात कर रही हूँ, राम मंदिर से बीजेपी का कोई नहीं है।
एजेंडा है, बीजेपी का एजेंडा है, हाँ बीजेपी का एजेंडा है।
ये हमारा ये हम हिंदुओं की आस्था का केंद्र है राम मंदिर। ये से राजनीति से क्या लेना देना हिंदुओं की आस्था का।
राम मंदिर, राम मंदिर ये हमारी संस्कृति है, ये हमारे संस्कार हैं।
ठीक है,
भगवान राम को राम के स्थान पर पुनर्स्थापित करना, ये अयोध्या का जो राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा का हुआ है, ये बीजेपी के एजेंडे में था
इनके हम
था।
और वो पूरा हुआ है, हम हम स्वीकार
चलिए ठीक है, मैंने आपकी बात मान ली। सुनिए अब दूसरा सवाल, बॉलीवुड की तमाम हस्तियां थी, कहाँ थे बीजेपी के इतने बड़े नेता जेपी नड्डा, अमित शाह, कहाँ थे?
हाँ जी, सारे थे।
कहाँ थे?
स, एक मिनट, उनका उनका एक मिनट,
नहीं नहीं नहीं,
आपने फोकस नहीं करा, ये गलती आपकी है।
ये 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 गलती आपकी है।
आपने कौन से न्यूज चैनल से देखा है कि वो लोग अमित शाह की फोटो वायरल हो रही है? कौन से कौन से कौन से टीवी में आपने देखा था?
तुम्हारा अगर प्राण प्रतिष्ठा में आ गया तो गलत हो गया क्या?
आप मुझे बताइए कि आप लोग कह रहे हैं ना कि बीजेपी ने वो काम करवा दिया,
प्राण प्रतिष्ठा में आ गया तो गलत हो गया? देश देश विरोधी देश विरोधी काम है क्या ये?
गलत नहीं हुआ, लेकिन देश विरोधी काम ही नहीं है, देश विरोधी काम ही नहीं है।
फिर आप उसको आप उसे पॉजिटिव सोचो ना। अमित शाह अमित शाह का कार्यक्रम वहां अयोध्या में नहीं हुआ तो वो गलत हो गया, बाद में वो दर्शन करके नहीं आए क्या?
पॉजिटिव मैं बिल्कुल सोच रही हूँ,
वो सारे में उनके कार्यक्रम हुए हैं।
बीजेपी का प्रत्येक कार्यकर्ता, अमित शाह को छोड़िए, नड्डा जी को छोड़िए, छोटे से छोटे कार्यकर्ता वहां पे प्राण प्रतिष्ठा से लेकर आज तक दर्शन कर रहे हैं। वहां पर हम भी करके आए, आप
हम भी करके आए हैं,
आप लोग गए होंगे, आप लोग गए, बीजेपी का कोई बड़ा नेता नहीं था, इस बात को मान लीजिए।
मान रहे हैं सारे बड़े नेता।
बीजेपी का कोई बड़ा नेता था, अमित शाह, जेपी नड्डा, आपको नहीं दिखा?
आप आप पर्टिकुलर आप पर्टिकुलर आप पर्टिकुलर बाईस तारीख की बात कर रहे हैं तो मैं मानता हूं नड्डा जी और अमित शाह नहीं थे, लेकिन
जी यही बात कर रही हूँ, मैंने सवाल ही यहीं से शुरू किया था, बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस।
प्रोग्राम उनके प्रोग्राम हमारे अकॉर्डिंग तय नहीं होंगे, उनके प्रोग्राम उनके अकॉर्डिंग तय होंगे। ये आप उनसे पूछिए जाकर कि कौन है।
पार्टी ने बताया था, पार्टी
पार्टी ने जो तय किया, पार्टी का जो प्रोटोकॉल था, बाईस जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा में ये लोग रहेंगे, वो लोग रहे।
जाकर आप अपने
जब जैसे कि राहुल गांधी जब जा रहा था अपनी बस में, तब वहाँ पे जय श्री राम के नारे लग रहे थे। तब जो है आप आपने शायद से देखा हो न्यूज़, वो वहाँ पे जो है रा, राहुल गांधी एकदम से भड़क गए जय श्री राम के नारे सुनकर, तो फिर वो वहाँ पे तो आया नहीं था। और जो है
चलिए राहुल राहुल कहाँ,
ज़्यादा ज़्यादातर जो है कांग्रेस जो है वो हिंदू विरोधी है, मैं ये कहना चाहता हूँ।
चलिए चलिए राहुल, ठीक है, राहुल गांधी का जिक्र इन बच्चे ने छेड़ दिया है। रुकिए सर रुकिए, राहुल गांधी का जिक्र बच्चे ने छेड़ा है।
एक सेकंड।
राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा क्या चौबीस के चुनावों पर कोई असर डालने वाली है?
कोई असर डालने वाले नहीं है, इससे कुछ नहीं होने वाला है। कांग्रेस पूरी खत्म हो चुकी है। चाहे अरे यार ये चाहे कितना भी वो कर लो, इससे कुछ नहीं होने वाला।
पप्पू फेल हो गया।
ये गठबंधन जो है फेल हो चुका है। उधर तो जो है लालू यादव के बेटे अलग हो गए, इधर नीतीश जी ने छोड़ दिया, सब ने छोड़ दिया, लेकिन इनकी कोई नैया पार नहीं होने की। जो राम मंदिर के विरोधी होगा उसकी नैया पार नहीं होने की, जो राम मंदिर के विरोधी होगा उसकी नैया पार नहीं होने की।
बताइए।
देखिए, बीजेपी का शुरू से ये रहा है, बीजेपी ने ना तो आज तक कोई काम करे हैं, ना उनका कोई विकल्प है। ये सिर्फ धर्म की राजनीति करती है। मैं मैं भी अलका शर्मा हूँ, मैं भी ब्राह्मण हूँ, लेकिन मैं काम की राजनीति करती हूँ। भूखे को रोटी मिलनी चाहिए, गरीब को रहने को मकान मिलना चाहिए,
और एक के साथ एक फ्री मिलनी चाहिए।
पढ़े पढ़े लिखे लोगों को रोजगार मिलना चाहिए। बीजेपी सिर्फ राम मंदिर राम मंदिर राम राम मंदिर, राम जी हमारे भी हैं, हमें भी बहुत खुशी हुई बाईस तारीख को, लेकिन लोगों का क्या, जो जनता। अब रही मनोज तिवारी जी के काम करने की बात, मैं एक पॉइंट कहना भूल गई थी, आप कह रही हो मनोज तिवारी जी काम करते हैं। पिछले कुछ दिनों पहले मैं एक भाजपा के पार्षद के साथ थी, उनको कोई काम था, उन्होंने तुरंत मनोज तिवारी जी के पी ए को फोन कर दिया, उनका काम हो गया। लेकिन मैं क्या जानना चाहती हूँ, जो नॉर्थ ईस्ट की लोकसभा की जो जितनी भी जनता है, कि जनता ने वोट नहीं दिया, कि पार्षद और विधायक ने वोट दिया, उस जनता कहाँ से पी ए का मोबाइल नंबर और मनोज तिवारी जी का नंबर लाए जो उनसे वो फोन करवा के काम कर सके। मतलब अगर उनसे काम करवाने से पार्षद विधायक, आम जनता का क्या, आम जनता कहाँ से लोकसभा एम पी से अपने काम करवाए, वो कहाँ जाए, कहाँ ढूंढे मनोज तिवारी जी को।
ठीक है,
बोलो बोलो बोलो।
हाँ
मैं ये मैं ये जानना चाहता हूँ मैम से कि हम रा,
एक मिनट रुकिए, हाथ खड़े करिए, मैं आ रही हूँ आपके पास। उधर जाइए, हाथ खड़े करिए,
एक मिनट एक मिनट एक मिनट
आप हाथ खड़े करिए, मैं वहीं आऊंगी। हाँ
मैं ये मैं अलका जी की बात से सहमत हूँ। अलका जी से एक छोटी सी बात पूछना चाह रहा हूँ कि दिल्ली सरकार राशन कार्ड का क्यों नहीं खोल रही?
नौ नौ साल हो गए, नौ साल।
एक एक सवाल और मेरा भैया है ना। दूसरा, यहाँ पे सारे में आयुष्मान योजना है, यहाँ पर दिल्ली में क्यों नहीं लागू होने दे रहे केजरीवाल जी? और तीसरा सवाल है मेरा कि दिल्ली में पेंशन क्यों नहीं खुल रही?
चलिए एक मिनट रुकिए,
परेशान है लोग। और चौथा सवाल चौथा सवाल है ये कि यहाँ पे खुल के शराब क्यों बांटी जा रही है?
रुकिए, मैं बोल मैं पूछ लेती हूँ। आठवां समन आठवां समन केजरीवाल जी को भेजा गया। देखिए हेमंत सोरेन की तरह उनका भी वही वाक्य होने वाला है।
एक के साथ एक, मैडम एक ही सवाल है बस, आखिरी एक ही सवाल है, एक सेकंड,
आगे आइए, आगे आइए, मैं भी बोल रही तो इन कैमरा पर्सन इन पर फोकस करो।
एक ही सवाल है मैडम कि दिल्ली एक ऐसा स्टेट है जिसमें एक बोतल के साथ एक बोतल बांटी गई फ्री, वो क्यों हुआ? बस बस ये बता दीजिए।
दो के साथ दो भी
पहला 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 राज्य ऐसा था जो शिक्षा मंत्री शराब मंत्री बना, वो केवल केजरीवाल सरकार में ही हो सकता है और केजरीवाल सरकार ने सिद्ध करके दिखाया।
एक बोतल के साथ एक बोतल
और रही बात यहाँ पे दिल्ली सरकार ने पूरे पार्कों के ट्वेल्व बंद कराए हैं, इसका एन जी टी के आदेश से बंद कराए हैं जो ये पार्कों की बात कर रहे थे। और यहाँ पे पार्षद जी ने कितना काम करा, चौथी बार लगातार भारतीय जनता पार्टी का यहाँ पे पार्षद है, लगातार विधायक रहे हैं। पिछले पाँच साल आप की सरिता सिंह यहाँ पे विधायक रही थी, उन्होंने वो अपने काम बताएं और यहाँ पे बता दें कि यहाँ पे वो कितने टाइम I थी। पाँच साल में पांच बार अगर पूरे पार्क में पार्षद
सरिता सिंह जी।
सरिता सिंह जी आई हो तो मैं जो आप कहेंगे वो सजा के लिए मंजूर हूँ। हमारा विधायक, भारतीय जनता पार्टी का विधायक जितेंद्र महाजन जी साइकिल पर भी सा, एक साइकिल पर भी वो घूमते हुए मिल जाएंगे। और आठ दिन के अंदर हर एक निवासी यहाँ पे आर डब्ल्यू ए से संपर्क कर लीजिए, यहाँ पे जनता से संपर्क कर लीजिए, वहाँ पे लगातार टच में जनता के रहते हैं। और उन्होंने अपनी गाड़ी पे ही अपना एम एल ए का स्टिकर लगाया हुआ है, स्कूटर पे एम एल ए का स्टिकर लगाया हुआ है, साइकिल पे भी आ जाते हैं।
ठीक है, क्या बोल रही थी मैम बताइए।
हाँ जी भैया, भैया एक मिनट शांत। जैसे
सुनिए, पहले पीछे हो जाइए, पहले पीछे हो जाइए, पीछे हो जाइए, पीछे हो जाइए।
हाँ जी, जैसे मेरी बहन बोल रही है कि काम नजर नहीं आ रहा, तो मैं एक बात इनसे पूछना चाहूंगी कि एक तो राशन कार्ड का बता दे, ये राशन कार्ड कितने सालों से बंद है। दूसरी बात, उसके बाद भी आज जो हमारे पी एम जी है वो आधार कार्ड देकर महीने में दो दो बार राशन दे रहे हैं। दूसरी बात, एक बात और, जैसे इन्होंने कहा, एक बात बताइए, फ्री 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 का जादू ज्यादा दिन मत चलाओ क्योंकि कुछ नहीं फ्री है। जैसे ये हमारे बड़े बुजुर्ग हैं, अब आप एक बात बताइए, क्या इन्हें साठ साल की पेंशन जरूरी नहीं है जो बंद कर रखी है? तो अगर इनके जो नई पेंशन बंद करी, अरे एक मिनट भैया, जो पेंशन बंद करी और नहीं बन रही, तो मुझे एक बात बताइए, जब एक एक रुपया बड़े बूढ़े अपने बच्चों से मांगते हैं ना, हमें दस रुपए चाहिए, पचास रुपए चाहिए, तो तुम्हें पता है क्या महसूस होता है उन्हें? क्योंकि उनकी बीवियां जब ऐसे झांकती है ना कि अपने पेरेंट्स को पैसे ना दे दे, कम से कम उनके पास दो ढाई हजार रुपए जो होते हैं, कम से कम वो निकलवा कर अपना खर्चा तो कर सकते हैं। मुझे इस बात का जवाब दिया जाए कि साठ साल की पेंशन बंद क्यों है?
अभी आप बोल रहे थे ना, आपको कुछ बोलना है, जवाब दे दें।
<clears throat> जवाब तो ये है कि लोग जो कह रहे हैं, क्या कांग्रेस के समय में पेंशन कितनी थी? दो हज़ार ढाई हज़ार जो पेंशन की बात कर रहे हैं ये केजरीवाल की देन है। सबसे पहली बात, बसें जो हैं जिनमें आज महिलाएं फ्री यात्रा कर रही हैं, और ये भी एक महिला है और भी महिलाएं, किसी से पूछ रहा हूं कि किसके शासनकाल में ऐसा हुआ, या दिल्ली सरकार के शासनकाल में ही केवल ऐसा हुआ कि महिलाओं को फ्री में बस की यात्रा करनी पड़ी? और आज भी सबको वो अधिकार प्राप्त है। किसके टाइम में दो सौ यूनिट बिजली फ्री मिली? क्या कांग्रेस ने दी? क्या बीजेपी ने दी? किसने दी? ये जो पेंशन हमने ढाई हज़ार करी वृद्धावस्था पेंशन, किसने करी? और एक बात और बता दूं, ये लोग राशन कार्ड राशन कार्ड कर रहे हैं, कहते हैं half knowledge is dangerous thing, अधूरा ज्ञान बड़ा खतरनाक होता है। F C I food corporation of India जो है एलोकेशन करती है, और फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के एलोकेशन के एलोकेशन के बाद हमारी जो यहाँ की राशन प्रणाली है वो उतने राशन कार्ड अलॉट करती है। अगर इनको सवाल करना तो अपने सांसद से करें कि फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया ने अभी तक एलोकेशन क्यों नहीं करा, और उसकी फाइल आज भी कमिश्नर के पास पेंडिंग है। आज आप पता करिए इस बात को।
ठीक है,
हेलो मैडम, मैडम ने कहा है कि बीजेपी ने कोई काम नहीं किया, मोदी जी ने इतना काम किया, वर्ल्ड वाले मानते हैं। जितने हाईवे मोदी जी ने बनाए हैं, किसी ने बनाए आज तक इतने हाईवे? और मोदी जी जो काम कर रहे हैं, शौचालय बनवाए और
उजाला योजना लगवाई, बहुत काम करे, तो फिर ये मैडम कैसे कह रही बीजेपी ने काम नहीं किया? अगर बीजेपी काम नहीं करती ना हमारा विधायक जीत का आता, ना हमारा निगम पार्षद जीत का आती। मोदी जी जो चला रहे हैं राज को सही है, वर्ल्ड वाले मानते हैं, वो तो पूछते हैं मोदी जी को, और ये हमारे कहते हैं बीजेपी खराब है।
अरे सर, भा, भावुक क्यों हो रहे हैं आप?
मैं इसलिए दुखी हो रहा हूँ कि जब से ये आम पार्टी आई ना, ये झाड़ू वाली पार्टी, इसने पूरे देश में झाड़ू लगा दी। अच्छा, दूसरी बात यह है, ये कहते हैं ना पानी बिजली फ्री कर दिया। यदि हम पानी पीने के पैसे दे सकते तो हमें लानत है। हम तो पैसे देंगे लेकिन जहाज भेजो। पानी के यहाँ पे गली में पीछे बीस बीस हजार रुपये बिल आ रहे, जिसके घर में सिर्फ दो आदमी, कुछ आदमी ऐसे जिसके घर में ताले आ रहे, वहाँ बिजली का पानी का भी वो डाल रहे हैं यहाँ पे। शर्म आई। अच्छा सुनो, अब रही बात पेंशन की, जब ये कह रहे हैं ना कि महिलाओं को फ्री घुमा रहे, जब महिला बसों में चलेगी फ्री चलेगी, और वैसे वैसे लोगों को तनख्वाह कहाँ से मिलेगी? जब पैसे तो वहीं से इकट्ठे होंगे ना टी टी सी से। जब वो उनको फ्री वहाँ से चले, सारे लोगों के जिसको सर्विस में पेंशन नहीं मिलती, पीछे जनरल हॉस्पिटल में स्ट्राइक होती, डॉक्टरों को तनख्वाह नहीं मिलती। अब ये भाई बता रहे उनकी, उन्होंने कुछ नहीं किया। जब से ये आम पार्टी आई ना, दिल्ली का बेड़ा गर्क हो गया। कि इससे तो पाकिस्तान भी अच्छा हो जाता हो जाता है नहीं।
दस साल दस साल
क्या बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं?
वामपंथी सोच के हैं। अन्ना हजारे जी की छाती पे पैर रख के राजनीति में आए, कैसे कैसे वादे करके आए थे, ये सबको पता है। वामपंथी सोच के हैं, मैं बता दूं आपको। हमारा प्रधानमंत्री, इस देश का प्रधानमंत्री कल ग्यारह बजे राष्ट्रीय कार्यालय में रात को जाके चुनाव समिति की बैठक करते हैं, सवा तीन बजे वहां से निकलते हैं और आठ बजे एयरपोर्ट पर जाके पश्चिम बंगाल में रैली करते हैं। अगर वो चार सौ पार का नारा दे रहे हैं तो अपने दम पे ये कह रहे हैं, गारंटी दे रहे हैं तो अपने दम पे दे रहे हैं। इनके पे क्या करके दिखाया इन्हें, ये बताओ मेरे को। जमीन पे क्या करके दिखाया ये बताएं आप मेरे को। हैं, राशन कार्ड का मुद्दा उठा रहे हैं, चार सौ पार, चार सौ पार, चार सौ।
दो हज़ार चौबीस का मोदी जी का सबसे बड़ा ऐलान, चार सौ पार। जवाब दे दीजिए, चार सौ पार, चार सौ पार कैसे?
आप सबके उस से है, आप बताओ अब की बार चार से पार है या नहीं, आप ही बताओ ना। हम क्या
मैं तो सवाल करने आई हूँ ना।
ये तो आप ही लोग कह रहे हैं चार सौ पार,
मैंने आपने शायद मेरा सवाल सुना नहीं, पीछे हो जाइए। आपने मेरा सवाल सुना नहीं। मैंने कहा मोदी जी का दो हज़ार चौबीस में सबसे बड़ा ऐलान चार सौ पार, जवाब दीजिए।
सौ परसेंट चार सौ पार। जब उनके कांग्रेस के अध्यक्ष ही कह रहे हैं चार सौ पार, तो हम कैसे नहीं बोलेंगे? अब की बार, अब की बार भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी।
नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी।
भैया एक मिनट, मेरा एक सवाल है, जैसे इस भाई ने, इन सॉरी इन भाइयों ने, क्योंकि मैं थोड़ा गांव की हूँ तो कभी कभी बैकग्राउंड आ जाता है, उसकी कोई दिक्कत नहीं। अब जैसे आप इन्होंने इंग्लिश में बात करी तो ऐसा नहीं है कि यहाँ कोई पढ़ा लिखा नहीं है, तो ये हिंदी में भी बात कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, इंग्लिश भी समझ में आती है, हिंदी भी। और अंग्रेजी अंग्रेजी झाड़ के ना कोई कहना इलेक्शन नहीं लड़े जाते, सीधी बात है, क्योंकि जरूरी नहीं जो अंग्रेजी नहीं बोल रहा तो उसे पढ़ा लिखा नहीं है या इंग्लिश आती नहीं है।
इसने अंग्रेजी बोल दी, इनके अलावा
सुनो सुनो सुनो, उन्होंने बोली ये क्या कह रहे हैं कि कम नॉलेज, हाफ नॉलेज, ऐसा नहीं है, क्योंकि हमें पूरी नॉलेज है, इसीलिए हम यहाँ खड़े हैं, पूरी नॉलेज के साथ खड़े हैं। अगर नॉलेज नहीं होती तो हम अपने घर के अंदर बैठे होते।
ये जनता है, सब जानती है।
तो जैसे ये कह रहे हैं, तो मेरा एक सवाल था, भाई ने बात क्यों घुमाई, जो ये जो न्यू पेंशन है वो बंद क्यों करी गई, मैंने ये पूछा था, तो इनसे ये पूछ के बताइए। और रही बात, जैसे ये आयुष्मान कार्ड है तो ये दिल्ली में लागू क्यों नहीं करा जा रहा है, क्योंकि हर जगह है। और मोदी जी के काम की अब एक हो तो मैं चर्चा भी करूं, और यहाँ तक कोई भाई या बहन कोई ऐसी नहीं है जिसे ना पता हूँ।
चलिए ये मुद्दा तो खत्म नहीं होगा, दूसरा सवाल लेते हैं। सर आपसे पूछते हैं, केजरीवाल को आठवां समन भेजा गया, मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन, संजय सिंह सभी जेल में हैं शराब नीति घोटाले मामले में। अब अगली बार किसका नंबर है?
अगली बार केजरीवाल का नंबर है, क्योंकि केजरीवाल जब तक अंदर नहीं जाएगा तब तक कुछ नहीं शांति होगी, कुछ नहीं होगा। ये दिल्ली का नाश करने के लिए आया और नाश कर रहा है।
तो जिताया तो आप ही नहीं,
नहीं जिता हमने, हमारी वोट
आप ही को आप ही को फ्री बिजली, पानी सब फ्री चाहिए।
नहीं नहीं, मेरे यहाँ पानी का आज भी पच्चीस हजार का बिल आया हुआ है, आज भी पच्चीस हजार का आज भी बिल आया हुआ है।
मैम इसमें
हाँ, तो मेरा कोई मेरा कोई माफ नहीं है, माफ उनका है जिनके यहाँ एक बाल्टी पानी लगता है उनका माफ।
इसमें इसमें त्रेता युग
जो घरों का बिल है ना, घर के बिल माफ कर दिए, घर के बिल माफ कर दिए, लेकिन कमर्शियल में देख रहे हो कितने रेट आ रहे हैं। एक यूनिट बीस रुपए की पड़ती है। मैं मेरी शॉप है, मुझे पता है कि चालीस यूनिट का मैं हज़ार रुपये बिल देता हूँ। कि उसको देखो ना कि कहाँ फिर फेल हो वो रही है, जीरो मिल रही है हमें। जीरो मिलती तो हमारा भी बिल आता, कमर्शियल वालों का भी कम होना चाहिए था ना। कमर्शियल वालों का बीस रुपये यूनिट क्यों हो रहा है, क्या कारण है? वैसे कहते हैं दो सौ यूनिट फ्री है, अब चालीस यूनिट के अंदर हम हज़ार बारह सौ रुपये का बिल दे रहे हैं, तो कहाँ फ्री हुई है ये तो बताओ ना मुझे।
मैं एक ही बात कहूँगा, त्रेता युग में ए, ए,
और अगर
हाँ, मैंने भी बताया ये रहा
मैम
ये रहा चौहत्तर हजार का।
मैम त्रेता युग में, सतयुग में, द्वापर युग में ये कहा जाता था कि कर्म करोगे अगले जन्म में फल मिलेगा, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये कलयुग है, इस कर्म का फल इसी कलयुग में भुगतेगा और पंद्रह और बीस साल के अंतराल में भुगत लेगा। तो वो शायद वो समय केजरीवाल केजरीवाल का आ गया है।
कौन भुगतेगा?
मैडम
एक मिनट रुकिए सर, कुछ बोलने वाले थे।
जब ये बोल रहे हैं कि आम आदमी पार्टी की पानी फ्री, सब बसों में सवारी फ्री, या बीजेपी बोलते कि हम राशन फ्री, ये इस पब्लिक को फ्री सामान क्यों दे रहे हैं कोई भी पार्टी? ये अपने बाप के पैसे दे रहे हैं क्या फ्री? ये तो ये तो पब्लिक के टैक्स पेयर का पैसा है सारा। वो कोई भी पार्टी है वो पब्लिक को कुछ भी सामान फ्री में क्यों दे रही है? क्या कोई पार्टी अपने बाप के पैसे से बांट रही है फ्री में? सबको पब्लिक का टैक्स पेयर का तो पैसा फ्री में बट रहा है। ये जो बीजेपी बांटती है कि हम पाँच साल राशन फ्री देंगे, वो क्यों दे रही है राशन फ्री? जिनको राशन फ्री दे रहे हो उनको नौकरी तो अपना कमा खाएंगे अपने आप। दिल्ली वाले हैं, आम आदमी पार्टी वाले, उनको हम पानी फ्री देंगे, क्यों देंगे पानी फ्री भाई? जो कमा रहे हैं वो पानी का बिना अपना भर लेगा। अच्छा, ये रहा जो जो पानी फ्री बताते हैं, ये इसी पार्क के बिल्कुल सामने घर है जी हमारा।
ठीक है।
घर में चार चार मेंबर हैं, उनतीस हज़ार रुपये का बिल ये रहा आपके सामने हमारा। कहाँ है पानी फ्री जी? ये रहा पानी का बिल। बाईस हज़ार रुपये का हमारा दूसरे फ्लोर का बिल है उसमें, उसी बिल्डिंग में। केवल चार चार मेंबर घर में है, तो पानी फ्री कहीं में है जी? सब फ्री फ्री का बता दे, फ्री क्यों देते हो भाई? लो, लोगों को नौकरी तो जो कमा के अपना भर सके वो क्यों क्यों फ्री का डाल रहे हो सबको फ्री में देने के लिए?
सर
नहीं नहीं, ऐसा है, सबसे बड़ी बात यह है कि जितना भी चीज़ फ्री कर रहे हैं, चाहे जो भी कर रहा है ना, जहाँ पे जिस चीज़ की आवश्यकता है। अब मैं आपकी केजरीवाल साहब की एक चीज़ बता दूँ, जब कोरोना हुआ था दो तीन साल पहले, तो ये कहा गया था कि दिल्ली के लोग, दिल्ली जो जहाँ है लेबर, जितने भी लोग श्रमिक लोग काम कर रहे हैं वो वहीं रहेंगे, वहीं खाना खाएंगे, वही गवर्नमेंट उसकी व्यवस्था करेगी। लेकिन रातों रात बसों को बोल दिया गया और लोगों को भड़का के बोला, कहता भाई जाओ आनंद विहार, चार लाख आदमी की ढेर लगा दी वहाँ। और योगी आदित्यनाथ जी ने फिर कितनी बसें की वहाँ से, और उन्होंने उन सब लोगों को घर तक पहुँचाया। ये उनकी बात थी। दूसरी बात ये देखो कि हिंदुस्तान का तिरंगा पूरी दुनिया में लहरा रहा है। आज हर पार्टी का हर आदमी मोदी साहब के साथ क्यों आना चाहता है? देश के लिए। ये देश है भारत, तो आज इस चीज़ के लिए जो है, जो भी आ रहा है वो सिर्फ देश के लिए आ रहा है। और रही बात वैक्सीनेशन की, बात कही विपक्ष ने, कहा था जी ये उनकी वैक्सीन है, बाद में लगाने के लिए सब पहले वही चले गए। जिंदगी जिंदगी तो सबको प्यारी है ना। पूरे देश में वैक्सीनेशन हुई और दो दो और तीन तीन डोज लगी सबको एक साल में। अभी तक जो पहले होता था चिकन पॉक्स होता था, उनको सात सात साल लग जाते थे। आज एक ही साल के अंदर उन्होंने ये वैक्सीनेशन बनाई और पूरा हिंदुस्तान खुशहाल उसमें रहा। और आज की बात करूँ, पूरे देश में देखो, पूरी दुनिया में आज मोदी जी का नाम जो है दुनिया में क्यों आता है। आपने यहाँ पे एक चीज़ कही है कि भाई यहाँ जो है काम नहीं हो रहा है, बच्चे खेल रहे हैं, अभी बारिश हो रही है, पार्क वैसे हो रहा है। सांसद जी अगली कड़ी है, वो दे और भी समस्याएं हैं। उसके बाद हमारे विधायक जी एक मिनट में आते हैं यहाँ, एक सेकंड लगता है विधायक जी को आने में। उसके बाद हमारी जो पार्षदा है वो अपना काम सही कर रही है।
लेकिन एक चीज़ है, एक मिनट फ़ोन लगाना पड़ता है और वो आ जाते हैं। ये पूरी सीक्वेंस जो ये वो चल जो चेन चल रही है, बड़ा सही ढंग से काम चल रहा है। और देश के लिए जो मोदी जी काम कर रहे हैं, मैं कह रहा हूँ विपक्ष भी आएगा और विपक्ष भी नहीं रहेगा, केवल मोदी जी का नाम रहेगा और चार सौ पार।
चलिए चलिए, विपक्ष की बात यहाँ पर हो गई है। सभी मेरा सवाल को जरा ध्यान से सुनिए। अरे आजकल सुनने में आ रहा है चार सीट तीन सीट के बारे में कुछ कुछ। चार पे आम आदमी पार्टी, तीन पे कांग्रेस। ये अंदर की बात क्या है ये बता दो बस मुझे।
जी, अंदर की बात नहीं है, बिल्कुल बाहर की बात है। और अब इसका पब्लिकली ऐलान भी हो चुका है। दिल्ली में चार सीटों पर आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ेगी और तीन लोकसभा सीटों पे कांग्रेस चुनाव लड़ेगी।
अच्छा एक मिनट, मैम से ही सवाल पूछ लेते हैं। एक मिनट सर, मैं अपने बच्चों की कसम खाता हूँ कांग्रेस को कभी नहीं लूंगा।
जी।
मैडम ये मैडम ये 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 चोर चोर मौसेरे भाई हैं जो पहले गाली देते थे, आज से एक साथ हो गए सारे। ये चोर चोर मौसेरे भाई हैं। ये ये
देखिए, बच्चों की कसम खाई थी और अब बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए ही ये कदम उठाया गया है। पहले जब कांग्रेस का समर्थन लिया था उस टाइम पे कांग्रेस का, उससे पहले कांग्रेस को हटाकर ही हम लोगों की अट्ठाईस सीट आई थी। आम आदमी पार्टी पहली बार सत्ता में आई थी, उस टाइम पे कांग्रेस का घमंड तोड़ा था। और आज के टाइम में भाजपा का घमंड सर्वोपरि है। जब रावण का घमंड नहीं बचा तो मोदी जी क्या चीज है। और उसके बाद में अगर मोदी जी भाजपा का घमंड तोड़ने के लिए अब जो जिसको साथ आना पड़ेगा आएंगे, लेकिन भाजपा का घमंड तोड़ेंगे।
जाएंगे मैम चार सौ पार। मो, मोदी जी को कोई नहीं हरा सकता, चार सौ पार जाएंगे। जितना विकास मोदी जी ने किया है, आने वाले भविष्य में अपने ब, हमारे जो बच्चों के भविष्य में ऐसा काम कोई नहीं कर सकता।
ये बात सुनिए, ये जो अभी मैंने सवाल मैम से लिया था, चार पर आम आदमी पार्टी, तीन पर कांग्रेस, क्या बीजेपी को इससे फायदा मिलने वाला है कुछ?
पूरा फायदा मिलेगा।
बता दीजिए।
मैडम ने बोले भी बोल कि भाई घमंड तो रावण का भी नहीं रहा, केजरीवाल घमंड तोड़ेगा। मैं कहता हूँ केजरीवाल खुद रावण है, नक्सली है, और इससे भ्रष्ट और बेईमान और इससे बोदा आदमी इस दुनिया में दूसरा है ही नहीं। बस जीरो बटा अंडा।
पर्दे पर्दे कितने के लगे थे मैम? मैडम पर्दे कितने के लगे थे घर में ये बताओ? आलीशान बंगला, शीश महल है, ये बताओ।
शीश महल।
और रही बात अभी चार तीन की जो मैम कह रही थी, मैं ये कह रहा हूँ छह दशक में जो पार्टी इस देश का बेड़ा गर्क किया जिसने कांग्रेस ने, आज उसकी गोद में जाके बैठ गई है, आज उनकी उनकी जरूरत पड़ गई इनको, ये बताओ आप मेरे को। हैं, मैं ये कह रहा हूँ जो गठबंधन हुआ है ना, हमारे सातों प्रत्याशी जो दो हज़ार उन्नीस में जीते थे उससे डबल मार्जिन से जीतेंगे, आज लिख लेना इस बात को। मनोज तिवारी
जय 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 जय। हाँ जी, देखो, मोदी जी ने इस देश में छह एम से आज चालीस एम से, अग्नि फाइव फोर फाइव सिक्स, आकाश, प्रलय, सत्तर तरह की मिसाइल लॉन्च कर दी।
आइए आइए, क्या बोल रहे हैं?
देश सुरक्षित है तो हम हैं, न केजरीवाल कुछ करता ना कोई। मोदी के रहते देश सुरक्षित है। इतना विकास, सारे हाईवे, सेमीकंडक्टर चिप्स में आज हम नंबर वन पे आने वाले। दूसरी बात है, मोबाइल में नंबर एक पे है, अर्थव्यवस्था में नंबर तीन पे पाँच पे आ लिए, तीन पे आने वाले। और जी मोदी ने इस देश को उठा दिया।
ठीक है, बोल भारत बोल का आज का ये कार्यक्रम हम लोग यही खत्म करते हैं। लोकसभा चुनाव है इसलिए जनता भी हुंकार भरती हुई नजर आ रही है। आम आदमी पार्टी, कांग्रेस, बीजेपी आमने सामने हैं। भले ही गठबंधन हो गया हो लेकिन सच्चाई आप सभी देख ही रहे हैं। लोकसभा चुनाव है इसलिए हम भी लगातार आपके सामने पेश होते रहेंगे। फिलहाल के लिए बोल भारत बोल के इस कार्यक्रम में बस इतना ही। जल्द हाजिर होंगे एक नए कार्यक्रम के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए श्रेष्ठ भारत। जय हिंद।
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें श्रेष्ठ भारत।